स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल वीडियो लेक्षी साथ आज हम बात करने वाले हैं एक प्लान के बारे में जिसका साइज है 25 x 45 25 x 45 के साइज में मैं आपको पहले तो एक ड्राइंग देखा देता हूं जिसका ग्राउंड फ्लोर प्लस फर्श्ट फ्लोर है इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा इसका एलिवेशन बहुत ही ज्यादा और शुंदर लगेगा अगर उसको 3D में कनवर्ट करेंगे उसके प्राफिट 2-inch यहां से मैं इंट्री होगी हमारी यहां से मैं इंट्री रहेगी इसका मैं भी आपको जब इलिवेशन दिखाऊंगा जब आपको बहुत सारी चीजह क्लियर हो जाएगी यहां पर हमारा ड्राइंग रूम हो जाता है ड्राइंग रूम जिसका साइज है 16 फि करेंगे यहां से एक लोज्व या हौल मिलता है जिसका साइज है हमारे पास बारा फित चार इंच हबाए खाल इंच भाकोध सॉला फिट चाहैंएmyंगे लिए और एक डिस्ट्रूम के लिए दो नो के साइज है 8 feet 3 inch by 4 feet के अब हम देख लेते हैं पीछे पीछे की और हमारे पास यहाँ पर एक bedroom है जिसका size है 12 feet 10 12 feet by 10 feet 6 inch और यहाँ पर toilet और यहाँ पर हमें dressing बगिरह मिल जाती है toilet का size रहेगा जो की master bedroom है तो यहाँ पर हमें toilet मिलती है 7 feet by 4 feet यहाँ से अगर हम बात करें इसकी bedroom की तो यह bedroom में 11 feet 9 inch by 12 feet का हमें size मिल जाता है यहाँ पर television वगिरह के जो सामानिता होते हैं अगर हम इससे यहाँ तक के size की बात करें तो 15 feet 2 inch by 11 feet 9 inch इस तरह से हो जाता है हमारा ground floor complete अब हम देखते हैं first floor हम first floor में यहाँ पर आ जाते हैं अब हुए थे तो हम यहाँ पर आ जाते हैं और यहाँ से down होंगे तो ground floor में चले जाएंगे same position सामने की हमारी है यहाँ पर terrace मिल जाएगा यहाँ पर drawing room जिसका size है 16 feet by 10 feet 8 inch यहाँ से हमें bedroom मिल जाएगा same 10 feet 9 inch by 11 और hall हमारा होगा जिसमें 12 feet 4 inch by 16 यहाँ से अगर हम बात करते हैं तो general toilet 8 feet 3 inch by 4 same position same सब कुछ रखा गया है क्लाइंट की requirement थी उसके according ही यह complete किया गया bedroom 11 feet 9 inch 12 feet and यहाँ पर last हमारा यह bedroom 12 feet by 10 feet 6 inch और यह toilet 7 feet 4 inch अब हम देखते हैं इसका elevation यह देखें यह हमारे पास elevation आपको देखने से ही बहुत ज़्यादा यह हमारा 3D होगा तो और भी अच्छा लगेगा अभी मैं आपको कुछ इसका 3D जो work चल रहा है वो भी बता दूँगा जो कि client की requirement पर है यहाँ से हमने जैसे की देखे थे उसके बाद इसका 3D views complete करते हैं यहाँ पर आपको यह hatching देखने को मिलेगी यानि कि यहाँ पर dotted plaster आएगा यहाँ पर विंडो है हमारी उपर की और देखते हम तो यह एक विंडो रहेगी यहाँ पर हमारे designs आएंगे यहाँ पर glass लगेगी हमारी और यहाँ से एक lines आएगी अब देखिए यहाँ पर यह हमारा हो जाता है फर्स्ट फ्लोर जहाँ पर हमारे टेरिस का हिस्सर आएगा यह हमारी रहेगी पेरपेड वाल और यह design जो है हमारे यहां से यहां तक रहेंगे design और यह अगर हम इसकी बात करें तो यहां से हमारा यह design आएगा round shape में इसको हम अलग-अलग तरीके से करते हैं जब हम इसको बनाते हैं तो थोड़े से experimental तौर पर भी कभी कभी करते हैं यहां से rafter आएंगे और यहां पर design आएगा तो कुछ इस तरह से हम इसको कर सकते हैं और मैं आपको अब इसके बारे में drawing complete हो जाती है मैं आपको बताता हूँ इसका 3D जो की हम किस तरह से इसका करते हैं देखी इसका अगर हम 3D की बात करें तो कुछ इस तरीके से हमें दिखाई देगा जिससे आपको यहां पर clear समझ में आता होगा कि यहां से positions क्या होगी उसमें बहले ही आपको clear समझ ना आए देखी यहां पर कुछ designs रहेंगे हमारे इस तरह से बनेगा और यहां पर lines आएंगी यह प्लस में रहेंगे हमारे 9 इंच यहां पर यह रहाएगा design प्लस में और यह राफ्टर रहेंगे मैं इसका second आपको भी दिखाता हूँ जो की color है यहां पर हमने कुछ changes किये हैं यहां तो आपको यह कुछ changes जो हैं यह देखने को मिलते हैं और इसके बाद मैं आपको last changes दिखाता हूँ जो कुछ इस तरीके से हैं तो हमारे पास option होते हैं कि हम कुछ इस तरीके से changes करके देख सकते हैं कि कौन सा better लग रहा है friends I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया हो अगर आ करने रहें मिलते नेक्स्ट वीडियो में किसे ने टॉपिक साथ अब तक के लिए thank you